नमस्कार, मैं Dr Rajive Bhatia एक ईएनटी सर्जन हूं और आज का पहला सवाल है कि क्या हेडफोन से Hearing loss हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है और इतना ज़्यादा हो रहा है कि अमेरिका में अक्टूबर के महीने को national protect your hearing month के रूप में मनाया जाता है। Centre for disease control America के मुताबिक वहाँ हर आठ में से एक बच्चे की सुनने की क्षमता तेज़ आवाज़ के कारण हमेशा के लिए डैमेज हो चुकी है। वहीं एडल्ट्स में से हर छः में से एक व्यक्ति को permanent noise induced hearing loss हो चुका है। दूसरा सवाल, क्या मैं आपसे ये कहना चाहता हूं कि आप हेडफोन्स का इस्तेमाल बिल्कुल ना करें? नहीं, ऐसा हरगिज़ नहीं है। हेडफोन्स तो आजकल के डिजिटल युग में एक आवश्यकता सी बन गए हैं। इसे समझते हुए मैं तो आपको कुछ प्रैक्टिकल Tips देना चाहूँगा जिससे कि आपका Hearing loss का रिस्क कम से कम हो सके। आजकल छोटे-छोटे बेबीज से लेकर बड़े बुजुर्ग तक हर उम्र के लोग हेडफोन्स का इस्तेमाल कर रहे हैं। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें जिससे कि लोग खुद ही अपने कानों पर, आई मीन अपने पैरों पर कुल्हाड़ी न मारें। तेज़ आवाज़ के कारण इनर ईयर में मौजूद सूक्ष्म सुनने की कोशिकाएं, जिन्हें हम हेयर सेल्स कहते हैं, को नुकसान पहुंचता है। हेयर सेल्स को कितना नुकसान पहुंचता है ये इस बात पर निर्भर करता है कि आवाज़ कितनी तेज़ है, कितनी देर के लिए होती है और कितनी बार होती है। आवाज़ की लाउडनेस को डेसिबल्स में नापा जाता है। अगर आप 85 डेसिबल से ज़्यादा लाउडनेस की आवाज़ को एक्सपोज होते हैं तो Hearing loss का ख़तरा बढ़ जाता है। घर में इस्तेमाल होने वाले मिक्सर ग्राइंडर की आवाज़ आमतौर पर 85 डेसिबल्स की होती है। अधिकतर पर्सनल म्यूज़िक डिवाइसेस की आवाज़ 60% वॉल्यूम पर 75 से 80 डेसिबल की होती है। प्रॉब्लम यह है कि अगर हेडफोन से सुने तो सभी डिवाइसेस की आवाज़ फुल वॉल्यूम पर करीब करीब 110 डेसिबल हो जाती है और जैसे जैसे डेसिबल्स बढ़ते हैं सेफ लिसनिंग टाइम कम होता चला जाता है। शोर से होने वाला Hearing loss चिंताजनक क्यों है? पहली बात, इस तरह के Hearing loss का कोई इलाज नहीं है। ये परमानेंट और इरिवर्सिबल होता है। ऐसा इसलिए क्योंकि इंसानों के इनर ईयर के हेयर सेल्स कभी भी रीजनरेट नहीं होते हैं। दूसरी बात, शोर से हुआ नुकसान क्यूमुलेटिव होता है, यानी जुड़ता रहता है, बढ़ता रहता है।
तीसरी बात, जब तक Hearing loss का पता चलता है तब तक काफ़ी देर हो चुकी होती है, काफ़ी सारे हेयर सेल्स ऑलरेडी डैमेज हो चुके होते हैं। चौथी बात, इस तरह के hearing डैमेज से कई पेशेंट्स को एक बहुत ही परेशान करने वाली प्रॉब्लम हो जाती है, जिसे हम टिनिटस कहते हैं। मतलब बिना किसी बाहरी आवाज़ के कान में हर वक्त शोर सुनाई देना। अब हम आते हैं सेफ लिसनिंग Tips पर। पहली, Earphones या ईयरबड्स की बजाय ओवर द ईयर headphones का इस्तेमाल करना कहीं बेहतर है। आम भाषा में सभी टाइप्स को headphones कह दिया जाता है, लेकिन ईयरबड्स या Earphones कान के अंदर लगाए जाते हैं। कान के अंदर लगने के कारण ये बिल्कुल कान के पर्दे के पास चले जाते हैं और इस कारण से इनसे आने वाली आवाज़ 6 से 9 डेसिबल ज़्यादा तेज़ सुनाई देती है। Earphones बाहर के शोर को ठीक से ब्लॉक भी नहीं कर पाते, इस कारण से सुनने वाले लोग ज़्यादातर इनके वॉल्यूम को बढ़ाकर सुनते हैं। दूसरा, सस्ते होने के कारण Earphones ही ज़्यादा चलते हैं, लेकिन कोशिश करें कि आपके Earphones के टिप हार्ड होने के बजाय सॉफ्ट हों। सॉफ्ट ईयर टिप अच्छी तरह फिट हो जाती है और बाहर के शोर को ज़्यादा अच्छी तरह ब्लॉक करती है। तीसरा, अगर आप अफोर्ड कर सकें तो नॉइज़ कैंसलेशन headphones ही बेस्ट ऑप्शन है। ये बाहर के शोर को बिल्कुल ही ख़त्म कर देंगे और आप कम वॉल्यूम पर भी अपना म्यूज़िक एंजॉय कर पाएंगे। चौथा, अपने डिवाइस और हेडफोन से बेस्ट stereo इफेक्ट लेने के तरीके अपनाएं, जिससे कि आपको वॉल्यूम बढ़ाने की ज़रूरत महसूस ही ना हो। अगर आपके headphones में राइट और लेफ्ट मार्क्ड है तो आर वाले को राइट और लेफ्ट वाले को हमेशा लेफ्ट कान में लगाने का ध्यान रखें। अपने म्यूज़िक ऐप की सेटिंग में जाकर जो भी सबसे अच्छी क्वालिटी का म्यूज़िक आपका इंटरनेट कनेक्शन सपोर्ट कर सके उसी को सुनें, या फिर बेस्ट क्वालिटी का म्यूज़िक डाउनलोड करके ऑफलाइन सुनें। अपने म्यूज़िक ऐप में इक्वलाइज़र का इस्तेमाल करें और केवल कुछ ही फ्रीक्वेंसीज को बढ़ा करके बेस्ट साउंड इफ़ेक्ट्स का मज़ा लें। वन के वाले हैंडल को थोड़ा सा बढ़ाने पर आपको वोकल्स काफ़ी साफ सुनाई देंगे। Headphones का वॉल्यूम ऐसा हो कि आपके आसपास किसी को सुनाई न दे और आपको आसपास की आवाज़ों का पता लगता रहे।
आप खुद ही अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वो लोग जो रेलवे ट्रैक पर कुचले गए, उनके कान में हेडफोन्स का वॉल्यूम कितना ऊंचा रहा होगा कि उन्हें पीछे से आती हुई ट्रेन की आवाज़ तक नहीं सुनाई दी। आप 60-60 का रूल फॉलो करें, मतलब आपके डिवाइस का वॉल्यूम 60% से ज़्यादा ना हो और आप दिन में 60 मिनट से ज़्यादा ना सुनें। अगर आपके डिवाइस में ये ऑप्शन है कि आप सेटिंग्स में जाकर मैक्सिमम वॉल्यूम की लिमिट सेट कर सकते हैं, तो मैक्सिमम वॉल्यूम को सेफ लिमिट पर सेट कर दीजिए। ये छोटे बच्चों के पेरेंट्स के लिए बहुत ज़रूरी है। कुछ लोग हेडफोन्स लगाकर म्यूज़िक सुनते सुनते ही रात को सो जाते हैं। ये बहुत रिस्की है। म्यूज़िक ऑफ करने के लिए टाइमर लगाया जा सकता है। आईफोन और आईपैड में ये क्लॉक ऐप में इनबिल्ट होता है। एंड्रॉयड फ़ोन्स के लिए प्ले स्टोर पर जाकर आप टाइमर ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर आप अकेले ही हों तो हेडफोन्स का इस्तेमाल ना करके स्पीकर्स से म्यूज़िक सुनने की कोशिश करें। हेडफोन्स से हाई फ्रीक्वेंसी Hearing loss होता है, जिसके बारे में जानने के लिए आप मेरा video signs of hearing loss देख सकते हैं। नए वीडियोस की जानकारी पाने के लिए कृपया सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन ज़रूर दबाएं। अपना बहुमूल्य समय देने के लिए धन्यवाद।